Hello everyone, welcome और welcome back. So finally centre ने PFI और दूसरे आठ ऑर्गेनाइजेशंस को पाँच साल के लिए ban कर दिया है, क्योंकि ये बोला जा रहा है कि इन्होंने अनलॉफुल एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज करवाया है। मैंने PFI के ऊपर अभी कुछ दिनों पहले जब रेड्स वगैरह हुई थी इनके सेंटर्स पे, तब एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी PFI कब अ, बना था और क्या-क्या इनकी एक्टिविटीज़ रही हैं अब तक और रीसेंट एक्टिविटीज़ क्या थी जिसकी वजह से इनको इनके सेंटर्स पे बेसिकली रेड पड़ी थी, कौन-कौन सी जो स्टेट्स हैं उनमें रेड कराई गई है, वो सब मैंने एक्सप्लेन करा है। If you want watch that video, I link that right in the I button. Okay, PFI के साथ साथ rehab India foundation, campus front of India, campus front of India PFI का ही एक जो कॉलेज वाला जो ब्रांच होती है वो है। अ, इनको पाँच साल के लिए ban कर दिया है under the unlawful activities prevention act UAPA के तहत इनको ban कर दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा। जैसा कि मैंने बताया ही कि बहुत दिनों से इन पे रेड चल रही थी और करीब 270 के करीब लोगों को इन्होंने अरेस्ट करा है और ये बोला है कि ये रेडिकलाइज करने का काम करते हैं लोगों को और उनको फिर terrorist ग्रुप में ऐड करवा देते हैं। आईएसआईएस जैसे ग्रुप्स के साथ इनके लिंक्स हैं। एमएचए ने पूरा एक नोटिफिकेशन जारी करा है PFI को ban करने के बाद। वो पूरा नोटिफिकेशन में क्या-क्या है मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ। सबसे पहले मिनिस्ट्री ने इस नोटिफिकेशन में बोला है कि जो PFI है और उनके एसोसिएट्स हैं वो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ में इंडल्ज रहते हैं जो कि india की इंटीग्रिटी, सोवरेनिटी, सिक्योरिटी को हार्म पहुंचाती है, थ्रेट का काम करती है एक तरीके से उसके लिए। ये पब्लिक पीस को डिस्टर्ब करते हैं, कम्युनल हार्मनी को डिस्टर्ब करते हैं और ये मिलिटेंसी को सपोर्ट करते हैं कंट्री में। तो इसी को ध्यान में रखते हुए और नेशन की इंटरनल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए ये स्टेप उठाया गया है और गवर्नमेंट ने अपनी पावर को, जो कि आती है sub section one of section three of UAPA act के तहत, PFI और बाकी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको ban करा है जो भी क्रिमिनल और टेरर केसेस में इन्वॉल्व थी और जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी को डिसरेस्पेक्ट करा था कंट्री की। ban करने के बाद जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के लिए भी कुछ नोटिस है कि भाई आप भी अपनी जो पावर्स हैं उनको एक्सरसाइज करना इस केस में, जो कि है section 42 of unlawful activities prevention act, जो कहता है, जिसका सेक्शन 7 कहता है कि अगर ये कोई भी फंड यूज करे उसको आपको प्रोहिबिट करना है, क्योंकि आ, ये फंड इकट्ठा करते हैं फिर उस फंड को यूज करा जाता है terrorist एक्टिविटीज़ को प्रमोट करने के लिए, तो आपको वो चीज़ प्रोहिबिट करनी है अपनी पावर को एक्सरसाइज करके। और दूसरा सेक्शन 8 कहता है कि अगर ये किसी भी प्लेस पर कोई भी अनलॉफुल एसोसिएशन का पर्पज़ लेके घूमते मिले या कोई भी कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाते मिले, असेंबली ऑर्गेनाइज करवाते मिले, तो आपको वो भी नोटिफाई करना है पुलिस को और गवर्नमेंट को, ताकि इनके खिलाफ एक्शंस लिए जा सकें। अब सिमी पहले एक ग्रुप हुआ करता था students Islamic movement of India, जो कि india में ban कर दिया गया था, लेकिन जो PFI के फाउंडिंग मेंबर्स हैं ना, वो ही सिमी के लीडर्स पाए गए हैं कि सिमी के जो लीडर्स थे उन्होंने ही बाद में, ठीक है भाई, एक ऑर्गेनाइजेशन ही तो ban हुई थी, लोग थोड़े ना ban हुए थे, उन लोगों ने दोबारा जाके वहाँ पे PFI बना लिया, वही इसके फाउंडिंग मेंबर्स हैं। दूसरी बात, इनके लिंक्स जमात उल मुजाहिदीन से भी पाए गए हैं, जो कि बांग्लादेश का एक terrorist ग्रुप है। और दोनों ही ऑर्गेनाइजेशन सिमी और जेएमबी दोनों ही india में बैंड है। प्रोस्क्राइब का मतलब होता है बैंड, ओके। बहुत सारे केसेस में ये पाया गया है कि PFI के जो लिंक्स है वो इंटरनेशनल ग्लोबल terrorist ग्रुप से भी हैं, जैसे कि आईएसआईएस से इनके लिंक्स पाए गए हैं। दूसरी बात, ये बहुत ही कोवर्टली अपने जो फंक्शन है वो करते हैं, ये रेडिकलाइज करते हैं एक कम्युनिटी को, उनमें सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी जगाते हैं पहले कि भाई आपके साथ ऐसा हो जाएगा, ये कंट्री आपके साथ सही नहीं कर रही है, बेसिकली वही रेडिकलाइज करते हैं और फिर उनको एज अ वेपन यूज करते हैं अगेंस्ट सोसाइटी, उनसे terrorist एक्टिविटीज कराते हैं, उनसे terrorism को प्रमोट कराते हैं, अनलॉफुल एक्टिविटीज कराई जाती है। नोटिफिकेशन में PFI के साथ साथ और जो एसोसिएशंस इंक्लूडेड है वो है Rehab Indian Foundation, Campus Front of India, All India Imams Council, National Confederation of Human Rights Organisation, National Women's Front, Junior Front, Empower India Foundation and Rehab Foundation Kerala के हैं जो। अब इनसे इनका लिंक बताती हूँ मैं। जो रिहाब india फाउंडेशन है वो फंड को कलेक्ट करता है थ्रू PFI मेंबर्स, और जो कुछ मेंबर्स है P I, PFI के वो CFI और EIF, ये जो मैंने अभी एक्सप्लेन करे थे कुछ ग्रुप्स, रिहाब फाउंडेशन केरल, इनके मेंबर्स भी हैं। तो मतलब आप इंटरकनेक्शन देखो, इंटरलिंकेज देखो इनके बीच में, ठीक है। अब जो एक्टिविटीज है जूनियर फ्रंट की और All India Imams Council, National Federation of Human Rights Organisation की, नेशनल वुमेन्स फ्रंट की, ये सब भी मॉनिटर कौन करता है, कोऑर्डिनेट कौन करता है, PFI लीडर्स। अब आपको समझ आ रहा है कि कितना बड़ा जो, अ, जाल है इनका, कितना बड़ा इन्होंने ट्रैप बना रखा है। मतलब PFI ही इन सबको मॉनिटर कर रही है, सभी चीज़ें ऑर्गेनाइज करवा रही है। इन सारी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं कहीं ना कहीं इनकी लिंकेज इन सम और the other way PFI से पाई गई है। अब अगर हम ये क्वेश्चन करें यहाँ पे कि इतने ज़्यादा ग्रुप्स बनाने की क्या ज़रूरत थी, इतने ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन बनाने की क्या ज़रूरत थी PFI को, तो इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि इनकी रीच बढ़ सके। जितने ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशंस होंगे, जितने ज़्यादा एसोसिएट्स होंगे, उतनी ज़्यादा रीच होगी, उतना ही ज़्यादा इजीली ये यूथ तक, स्टूडेंट्स तक, वुमेन्स तक पहुंच पाएंगे।
और अपने आप को एक्सपेंड कर पाएंगे, ठीक है। ये अपनी मेंबरशिप, इन्फ्लुएंस और अपनी जो फंड रेजिंग कैपेसिटी को बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए इन्होंने ये सब एसोसिएट्स को क्रिएट कर रखा है। फंड्स नहीं होगे तो कैसे कुछ भी करोगे आप, तो ये सब इनके लिए ज़रूरी हो जाता है। अच्छा, वैसे तो PFI और ये जो बाकी ऑर्गेनाइजेशंस है ये ये बोलती हैं कि हम सोशियो इकोनॉमिक, एजुकेशनल और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि जो भी मार्जिनलाइज्ड जो कम्युनिटी है, जो दलित्स हैं, जो माइनॉरिटी है, हम उनके राइट्स के लिए लड़ते हैं। लेकिन इनका एक सीक्रेट एजेंडा है रेडिकलाइज करना एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी को, जो भी इनको लगता है कि इजीली रेडिकलाइज हो जाएंगे, इजीली इनके बातों में आ जाएंगे, ब्रेन वॉश कर सकते हो आप, उनको ये अपने ग्रुप में लेते हैं और फिर उनसे अनलॉफुल एक्टिविटीज़ करवाते हैं, उनसे terrorism को प्रमोट प्रमोट करवाते हैं, ऐसी एक्टिविटीज़ करवाते हैं, ठीक है। अगर आप मेरी वो वीडियो देखोगे PFI की जो मैंने पहले बनाया, उसमें इनके खिलाफ जो केसेस हैं वो सब मैंने डिस्कस करे हैं, कितने ज़्यादा केसेस हैं। जो कॉलेज प्रोफेसर के हाथ काटने वाली जो घटना थी और बाकी जो बहुत सारे लोगों की जो किलिंग्स हुई हैं, उन सब में PFI का हाथ मिला है। PFI का जो मोटिव है कि डिसहारमनी फैले कंट्री में किसी भी तरीके से, और इसी के चलते बहुत सारी चीज़ें करवाते हैं, जैसे पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करवा दिया और टारगेट करते हैं प्रोमिनेंट पीपल और प्लेसेस को, एक्सप्लोसिव्स लगवा देते हैं और बाकी भी जो भी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ होती है बेसिकली वो करवाते हैं। इनका सोल ऑब्जेक्टिव ही यही है कि पब्लिक पीस और ट्रैंक्विलिटी को डिस्टर्ब करा जाए। ट्रैंक्विलिटी होती है सेरेनिटी, मतलब बहुत ही पीसफुल जो माहौल होता है उसको ट्रैंक्विल बोलते हैं, ठीक है। तो उसी को डिस्टर्ब करने का इनका ऑब्जेक्टिव है और ये एक राइन ऑफ टेरर को दिमाग में डालना चाहते हैं लोगों की, मतलब टेरर का जो डर होता है ना वो लोगों के दिमाग में डालना चाहते हैं ये। और अभी जो रिसेंट इनका बताया गया है, जो मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी उसमें भी मैंने बताया कि इनका एक और एजेंडा है कि india को muslim rashtra बना दिया जाए बाय 2047। एंड अगेन वही बात साइट करी है एमएचए ने भी कि ये जो अपने फंड्स हैं उनको अब्रोड से और india से दोनों जगह से ये फंड्स रेज करते हैं थ्रू वेरियस चैनल्स। फिर उसके बाद उन फंड्स को यूज़ करा जाता है terrorism फैलाने में, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ कराने में, जो क्रिमिनल केसेस हैं वो ज़्यादा बढ़वाने में, पीस को ख़राब करवाने में, ये सब यूज़ होता है। अब अगर मैं बोलूँ कि इस ban के इफेक्ट क्या होंगे, जैसे ban तो पहले भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हुई हैं, देखो ऑलरेडी अरेस्ट हो चुके हैं बहुत ज़्यादा लोग, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ban करके छोड़ दिया गया है, एक नाम को ban करा गया है। इस ban से क्या क्या फ़ायदे होंगे? सबसे पहली बात, ये कोई भी सेमिनार ऑर्गेनाइज नहीं करवा पाएंगे, प्रोटेस्ट नहीं कर पाएंगे और कॉन्फ्रेंसेस भी ऑर्गेनाइज नहीं करवा पाएंगे, क्योंकि अगर ऐसा कोई भी PFI का मेंबर करवाता मिला तो उसको साथ के साथ अरेस्ट कर लिया जाएगा, ठीक है। दूसरा, जो इनकी किताबें छपती थी वो नहीं छप पाएंगी अब, कोई पब्लिकेशन नहीं आ सकता इनका बाहर। तीसरा, जो भी डोनेशन एक्टिविटीज़ कराते थे ये, अ, फंड रेज करने के लिए, वो नहीं करा पाएंगे। चौथा, जो भी लोग मिला, अगर जिस किसी का भी लिंक मिला कि ये PFI से इसका थोड़ा बहुत भी लिंक है, उसको साथ के साथ अरेस्ट कर लिया जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी PFI ban है। PFI ban का मतलब है कि उसको हमने terrorist ग्रुप में मान लिया है और अगर उससे आपका लिंक है तो यू आर अ terrorist, ठीक है, तो उसको तभी के तभी अरेस्ट कर लिया जाएगा। दूसरा, इन पर ट्रैवल रेस्ट्रिक्शंस हो जाएंगी और जो इनके बैंक अकाउंट्स हैं और प्रॉपर्टी है वो सब फ्रीज कर दिए जाएंगे, गवर्नमेंट उनको सीज कर लेगी। सो, ये सब इसके इफेक्ट्स रहेंगे और ये वीडियो थी आपके लिए। I hope you like it. If you did, please give it a thumbs up and subscribe to my channel. And I'll see you in the next video. Till then, stay happy, healthy and bye.